हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे NIG versus SIL full stats plus info, यानी कि nigeria वर्सेस sierra sierra leone के बीच जो मैच नंबर फाइव खेला जाना है, ये ICC men's T twenty world cup 2024 की जो सब रीजनल क्वालिफायर बी की मैचेस चल रही है। दो दिसंबर को ये मैच जो है दोपहर एक बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा गहंगा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम रवांडा का रहने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो आर्टिफिशियल विकेट है। यहाँ पे आपको स्पिनर को अच्छे खासे विकेट दिखती आ, मिलती दिख जाएगी, क्योंकि यहाँ पे स्पिनर गेम में रह रहे हैं और स्पिनर ही यहाँ पे तीन से चार विकेट लेके जा रहे हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे 130 के आसपास रहता है। जो जरूरी रहेगी वो रहेगी अपडेट। अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम से अगर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना है, विदाउट लिंक के आते हैं हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। ये हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। अब तक इन दोनों के बीच 2021 में लास्ट के पांच मैचेस हेड टू हेड के खेले गए हैं, जहां पे nigeria की टीम पांचों मैचेस जीती है। तो nigeria की टीम थोड़ी सी स्ट्रांग है sierra leone के मुकाबले, तो इस चीज़ का आप एडवांटेज मान के चलिएगा कि nigeria को आपको थोड़ा सा प्लेयर आपको जो है ज़्यादा लेना है, उनके सीबीसी भी आप कर सकते हैं। बाकी हम देख लेते हैं इस सीरीज़ में जो अभी तक ग्रुप बी के जो क्वालिफायर मैचेस में एक मैचेस खेल चुके हैं nigeria की टीम, जो कि एक मैचेस जीत के आ रही है। इनके तरफ से देखिए सुलेमान रोनसेवे ओपन आए थे, जहां पे 22 किए 20 गेंदों में। वहीं एडमलो ओनिकोयो जो है ओपन आके अड़तीस किए थे सैंतालीस गेंदों में, not out रहे थे। वहीं अस्मित श्रेष्ठा जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, नंबर तीन पे आके चौदह किए थे। वहीं आखिर इसलिए जो कि पहली बार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले थे, डेब्यू हुआ था इनका, नंबर चार पे आके एक रन बना के not out थे। वहीं चैमनी उनको जुकली की बात कर ले तो ये इनको कुछ करने का मौका नहीं मिला था, बट ये नंबर पाँच पे आ सकते हैं। वहीं ईसा कोकपे की बात कर ले तो ये नंबर छः पे आ सकते हैं। तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक विकेट लिए थे। आप देखेंगे ये एक ओवर डेथ में डाले थे, इनको दो ओवर भी डेथ में मिल सकते हैं। वहीं सेलेस्टर ओकपे जो कि टीम के कैप्टन भी है और एक अच्छे स्पिनर बॉलर हैं, यानी कि आप इनको सीबीसी कर सकते हैं। अपने चार ओवर पूरा करेंगे और आपको डेथ मतलब कि सोलहवां सत्रहवां ओवर भी करते दिख जाएंगे। बाकी पीटर आहो की बात कर ले तो ये भी आप देखेंगे सत्रहवां ओवर डाले थे, खिलाड़ी बिल्कुल ठीक ठाक है, एक मेडन डाल के चार ओवर में दो विकेट चटकाए तो, तो खिलाड़ी बिल्कुल शानदार है। आपको थोड़ा सा लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी भी देते हैं। वहीं चेमली ओडिकोनी की बात कर ले तो लास्ट टाइम इन्होंने जो है लास्ट मैच में एक ओवर की डेथ में बॉलिंग की थी, दो ओवर भी कर सकते हैं डेथ में, सत्रहवां उन्नीसवां कुछ इस प्रकार से भी कर रहे हैं। थोड़े से यंग प्लेयर है, आप इनका जो सिलेक्शन देखेंगे बहुत ही कम है, जीएल में ट्राई कर लेंगे। वहीं रिबदार रिजवान अब्दुल करीम की बात कर ले तो ये भी एक लेग स्पिनर है, आपके लिए एक अच्छा, ये चार ओवर कर जाते हैं तो एक अच्छी पिक रहेगी, आप जो है स्पिनर को सीबीसी ट्राई कर लेंगे। बाकी प्रोस्पर ओसोनी की बात कर ले तो आप देखेंगे दूसरा चौथा अठारहवां ओवर डाले थे, यानी कि तीन ओवर करके एक विकेट लिए थे, बहुत ही यंग प्लेयर है, तो इन लोगों को आप ट्राई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ से <clears throat> जो है आप nigeria के फुल स्टेट्स देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहिए। देखिए वैसे सुलेमान रोनसोई जो कि ओपन आए थे, ये ओपन नहीं आते थे पहले। अब देखेंगे वन डाउन तक बल्लेबाजी किए थे 2021 में। बाकी 10 मैचेस का एक्सपीरियंस था, 85 इनके जो नाम थे और पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, वैसे आप इनको एज ए बैट्समैन ही मान के चलेंगे, बट इस सीरीज में ये ओपन आए हैं तो इनका बिल्कुल आप टीम में लेंगे। एडमलो उनको की बात कर ले तो ये ओपन ही खेलते थे, चौदह मैचेस खेल चुके थे। अस्मित श्रेष्ठा, आप जिनका भी यहाँ पे फुल स्टेज देखना चाहते हैं दे सकते हैं। जैसे अभी जो <clears throat> अजेक्यू डेनियल अभी तक एक भी जो है नहीं खेला, अगर खेलते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ये आपको थोड़ी सी गेंदबाजी भी देती है। बट ये गेंदबाजी जब किए थे तो ये 2019 में गेंदबाजी की है, इधर रिसेंट टाइम में 2021 में जो इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं यहाँ पे गेंदबाजी नहीं किए थे। बाकी आखिर इसलिए का मैंने बताया कि पहली बार इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं, एक ही मैच खेले हैं, नंबर चार पे आए थे। ये क्लब टी ट्वेंटी का आप इनके स्टेट देख सकते हैं। और आप देखेंगे तो ये 2020 में अंडर 19 वर्ल्ड कप जो होती है उनमें ये ओडीआई वर्ल्ड कप उनमें ये जो है पार्टिसिपेट किए थे, जहाँ पे इनको जो है बॉलिंग कर रहे थे बट पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहे थे और रन बना रहे थे आके पाँच नंबर छः नंबर सात नंबर पे आके कुछ कुछ रन बना रहे थे। बाकी सेशन एडिट जी आपको बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे, बहुत ही अच्छी पिक रहने वाली है, आपको एक ऑलराउंडर का काम करके देंगे। अगर खेलते हुए दिखते हैं तो आपके टीम में होने चाहिए और आपके सीबीसी होने चाहिए, इन चीज़ का ध्यान रखिएगा। और रिसेंट टाइम में तो बॉलिंग की है, चौबीस मैचेस में आप देखेंगे आठ विकेट नाम है और चार सौ बिरानवे और तीन हाफ सेंचुरी इनके नाम है। खेलने के चांस है, हो सकता है कि खेल जाए तो आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी और भी प्लेयर है आप उनके स्टेट्स यहाँ पे दे सकते हैं। इसाक ओकबे जैसे सिल्वेस्टर ओकबे का जो कि टीम के कैप्टन है, आप इनके भी स्टेट देखते हैं, सोलह मैच में उन्नीस विकेट इनके नाम है। बाकी यहाँ से पीटर राहो, यहाँ से मोहम्मद ताइबा अगर खेलते हुए दिखते हैं तो ट्राई करने के लायक है, left arm medium fast bowling करके देंगे। परस्पर उसवेनी तो खेल रहे हैं। रिदवान अब्दुल करीम के आप देखेंगे तो सात मैचेस में पाँच ही विकेट है, बट खिलाड़ी स्पिनर है, इस केस में आप इनको ट्राई कर लेंगे। बाकी चेमली उडकानी की भी बात कर ले तो इनका भी तो डेब्यू ही हुआ था, ये भी एक ही मैच खेले हैं, उन्नीसवां ओवर भी एक ओवर डाले थे इस जो इस सीरीज में। तो देखेंगे तो ओवरऑल उन्नीस मैचेस में चौदह ही विकेट इनके नाम है। बाकी जोशुआ एशिया जो अगर खेलते हैं तो ट्राई कर लेंगे, क्योंकि थोड़ा सा आप कह लें कि ये लेग स्पिनर I think ही है, थोड़े से रोल में इनके जो है डाउट है। बाकी उबो फियानी खेलते हैं तो इन लोगों को आप ट्राई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इनके जो अगेंस्ट खेलेगी sierra leone की टीम। एक मैच खेली थी वो हार चुकी है तंजानिया के साथ, जो कल का मैच था वो हार चुकी है। और इस मैच में थोड़ी सी बारिश भी हुई थी, इस कारण से आपको थोड़ा सा स्कोर कार्ड में कुछ अंतर दिखेगा, जैसे कि पूरे ओवर आपको नहीं देखेंगे इन लोगों के, क्योंकि इनकी पहले बल्लेबाजी आई थी, इन्होंने पूरी बल्लेबाजी की थी, गेंदबाजी पूरे नहीं किया था, क्योंकि डीएल मेथड से जो है मैच को करवाया गया था। तो इनके तरफ से जो है जॉन बंगुरा जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, ओपन आए थे, डक हो गए थे। अब्बास गबला जो कि अब ऐड कर दिए गए हैं, पहले ऐड नहीं थे पहले मैच में। खिलाड़ी ठीक ठाक है, थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर लेते हैं। जॉर्ज नगेबा आपके लिए एक सीबीसी के सबसे बेस्ट ऑप्शन है। इनका जो शॉर्ट सिलेक्शन था बहुत ही अच्छा था, आपने देखा होगा कि बिल्कुल क्लासिक और टेक्निकल प्लेयर लगे, तो ये आपको अच्छा कर सकते हैं, सीबीसी के एक बेस्ट चॉइस रहेंगे। बाकी मिनोरो कपाका कपाका की बात कर ले, नंबर चार पे आके डक हुए थे। लनसला लमीन जो कि पिछले साल तक कैप्टनसी कर रहे थे, इस सीजन कैप्टनसी नहीं कर रहे हैं, बट नंबर पाँच पे आए थे, डक हुए थे। थोड़ी बहुत गेंदबाजी रिसेंट टाइम में क्लब की तरफ से खेलते हुए किए हैं। जाहिद खान की बात कर ले तो जाहिद खान आपको मिडिल ऑर्डर में आपको बल्लेबाजी देंगे, प्लस दो से तीन ओवर गेंदबाजी दे सकते हैं, बट थोड़ा सा गेंदबाजी कम ही करते हैं। मोहम्मद शमशाद खान जो कि बैटिंग सेक्शन में है, नंबर सात पे आए थे, तीन बॉल ही किए थे, उसके बाद मैच जो है फिनिश हो गए थे, बट खिलाड़ी ठीक ठाक है, I think कि आप इनको ट्राई कर सकते हैं। जॉर्ज सेसाई जो कि देखिए जॉर्ज सेसाई और आपको और एक प्लेयर मिल जाएंगे, ये लोग पहले पिछले साल तक जो है ना आप देखेंगे तो ये टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते थे, नंबर चार नंबर पाँच पे बल्लेबाजी करते थे, बट इस सीज़न इनसे जो है पहला मैच जो खेले नंबर आठ पे आए, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट रहा कि ऐसा क्यों हो रहा है, बट ये खिलाड़ी जो है आपको मिडिल ऑर्डर में भी बल्लेबाजी भी दे सकते हैं और गेंदबाजी भी दे सकते हैं। तो एक विकेट लिए थे, नंबर आठ पे आए थे। चेरनोबा की बात कर ले तो नंबर नौ पे आए थे, थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं। Raymond Coker left arm orthodox bowler है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं, थोड़ी सी एज कम है, एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि पहली बार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इनका भी डेब्यू हुआ था। बाकी सैमुअल कोंटे भी आप देखेंगे तो ये भी नंबर पाँच से छः पे बल्लेबाजी करते थे, बट लास्ट मैच में जो इस सीरीज में नंबर ग्यारह पे आए, थोड़ी सी समझ से बाहर थी, बट यहाँ पे आप देखेंगे दो ओवर करके चौदह रन दिए थे, तो इन लोगों को आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी आप देख लें यहाँ पे sierra leone की फुल स्टेट, देखिए इब्राहिम कमारा ऑलराउंडर सेक्शन में अगर खेलते हैं तो बिल्कुल टीम में ट्राई कर लेंगे। बाकी जॉन बंगुरा का आप लास्ट के पाँच मैचेस देख सकते हैं, तो एक एक एवरेज से ही प्लेयर है, आप इनको इग्नोर भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी सैमुअल कॉन्टेंट का आपको बता ले तो देख लीजिए, सैमुअल कॉन्टे जो कि नंबर आठ पे आए थे इस सीरीज में, नंबर एक पे आ रहे थे, नंबर तीन पे आ रहे थे, दो एक, यानी कि ओपन या वन डाउन ही किए थे ज़्यादातर, और चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे। वहीं जॉर्ज सेसे जो कि नंबर जॉर्ज सेसी जो कि नंबर एट पे आए थे और कॉन्टे जो है नंबर ग्यारह पे आए थे। जॉर्ज सेसी देखेंगे तो नंबर तीन चार छः पे आ रहे थे। तो इन लोगों का जो बैटिंग ऑर्डर लास्ट मैच के मुकाबले आप देखेंगे तो बहुत अंतर मिलेगा। देखिए जॉर्ज सेसे यहाँ पे नंबर आठ पे आ रहे हैं, सैमुअल कॉन्टे नंबर ग्यारह पे आ रहे हैं। तो इस तरह से आप फुल स्टेट जब देखेंगे तो बहुत आपको अंतर दिखेगा। अभी रिसेंट टाइम में जो हुआ है आप उनको ही देख के चलेंगे तो बेटर रहेगा। आप यहाँ पे हर एक प्लेयर का जो है रीड कर सकते हैं फुल स्टेट जिनका देखना चाहिए। एनमोन एर्नेस्ट जो है आपको बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे, आपको थोड़ी बहुत गेंदबाजी दे देंगे, स्पिनर है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी और भी जो भी प्लेयर है, एक बार जल्लो जो अगर खेलते हैं तो ओपन आ सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी आलू आलिशान टुराई को भी आप यहाँ पे देख लें, आलिशान टुराई भी I think कि ये भी खेल सकते हैं, थोड़े से यंग प्लेयर है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, पार्ट टाइम बॉलिंग वैसे कभी कभी करते हैं अगर विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो। तो यहाँ से और भी जैसे अब्बास गबला जो कि पिछले मैच में नहीं थे, अब इस मैच में उपलब्ध है, तो आप इन लोगों का रीड कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपनी जो है डेमो टीम, वहाँ पे बाकी डिस्कस करेंगे। देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन दोनों ही प्लेयर लगभग एक जैसे है, यानी कि दोनों एवरेज है, बट ये श्रेष्ठता का एडवांटेज है कि ये थोड़े से आप कह लेते या जो है एक स्ट्रॉन्ग टीम से आते हैं तो थोड़ा सा आपको एडवांटेज दे देंगे कैचिंग प्लस स्टंपिंग का। तो इस केस में मैं अभी ए श्रेष्ठा को ले सकता हूँ। यहाँ पे आप दो कॉम्बिनेशन बना सकते हो, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। यहाँ से देखिए मैंने ए ऑन का जो कि ओपन आए थे और एस रोनसो ओपन आए थे, मैं इन दोनों को लिया हूँ। अब देखिए मोहम्मद शमशाद थोड़ी बहुत गेंदबाजी आपको दे सकते हैं। अब आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे एम शमशाद को ले ले या तो फिर ए गबला को ले ले। ए गबला भी थोड़ी बहुत गेंदबाजी करते हैं बट सारे मैच में नहीं करते। बट एम शमशाद जो है आई थिंक कि दो से तीन ओवर आपको तो देने ही चाहिए। तो मैं अभी ए गबला के साथ नहीं जाके मैं शमशाद के साथ जाऊँ, ये आपका कॉल रहेगा। यहाँ से एल लमीन जो है थोड़ा मिडिल ऑर्डर में आ रहे हैं, अगर एर्नोस्ट खेल लेते हैं तो मैं इनको ले लूँगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये अच्छी खासी गेंदबाजी कर लेते हैं। बाकी एस अडर्जी अगर खेले तो सबसे फर्स्ट चॉइस तो एस अडर्जी रहने वाले हैं और आपके टीम के सीबीसी भी होने चाहिए। मैं इस केस में फिर यहाँ पे जे बरवंग को छोड़ के एस अडर्जी को डायरेक्टली ले लूँगा। अभी नहीं खेल रहे तो अभी मैं जो खेल रहे हैं मैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे मोहम्मद शमशाद या ए गबला में से किसी को, पहले बल्लेबाजी आती है तो मैं ए गबला को ले लूँगा, पहले गेंदबाजी आती है तो मैं मोहम्मद शमशाद को ले लूँगा। तो यहाँ पे जो है मैं ऑलराउंडर सेक्शन से जी नगाइबा, आई ओकपिया, पी आहो और एस कंटे को ले रहा हूँ। आप यहाँ पे चाहे तो जेड खान को भी ले सकते हैं। यहाँ पे अब देखिए बॉलिंग सेक्शन से मैंने जी सेसी को ले लिया जो कि ऑलराउंडर का काम करके दे सकते हैं। रिसेंट टाइम में थोड़ा सा लास्ट मैच में जो है बहुत नीचे बल्लेबाजी किए थे जो कि समझ से बाहर था। बाकी एस ऑफ पे आपके लिए एक सीबीसी का चॉइस भी होने चाहिए, टीम के कैप्टन भी है और स्पिनर है, आपको अच्छी खासी पॉइंट दे सकते हैं। वहीं पर आर अब्दुल करीम जो स्पिनर है, मैं स्पिनर को प्रेफर कर रहा हूँ, इसलिए मैं आर अब्दुल करीम को ले रहा हूँ। यहाँ से देखिए आपके पास ऑप्शन है, आप अगर किसी को ट्राई करना चाहते हैं तो आर कोकर जो कि एक अच्छे ऑप्शन रहने वाला, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। सी ओडकवे आपके लिए जो है डेथ में एक ओवर गेंदबाजी किए थे, इस केस में आप इनको ले सकते हैं। उसके बाद प्रोस्पर उस, हुसैनी भी आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकती है। तो ये कुछ पिक है अभी के लिए। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आर अब्दुल करीम के साथ जा रहा हूँ। तो अभी के लिए ये डेमो टीम बन रही है। अब यहाँ पे आप दूसरा जो है कॉम्बिनेशन कैसे सेट कर सकते हैं, वो कॉम्बिनेशन क्या रहेगा, यहाँ पे आप जे बंगुरा को ले लीजिए। पहले गेंदबाजी आती है अगर NIG की, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप एस कंटो को भी छोड़ के आप यहाँ पे डायरेक्टली आप इनके और एक बॉलर सी उडकवे को ले सकते हैं, क्योंकि डेथ में बॉलिंग किया था सी उडकवे या तो फिर प्रोस्पर उसैनी। प्रोस्पर उसैनी थोड़े से एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बट यहाँ पे जो है सी उडकवे लास्ट मैच में एक आधी ओवर डेथ में डाले थे, इस केस में आप ये जो है कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हैं। यहाँ पे कैप्टनसी तो अभी के लिए जो है मेरी जो जो यहाँ पे रहने वाली है टीम, मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ एस श्रेष्ठा मेरे टीम में रहे और यहाँ पे मैं एस कॉन्टे को ले रहा हूँ। ये अभी टीम है। यहाँ पे देखिए सीबीसी के सबसे बेस्ट वाइज जो मुझे लग रहे हैं इस मैच में, इस मैच में मेरे सी तो जी नगाइबा के साथ जाने वाले हैं, क्योंकि ये आपको टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी दे रहे हैं, प्लस आई थिंक कि चार ओवर की गेंदबाजी भी दे सकते हैं। और इन लोग <clears throat> जो प्रॉपर ऑलराउंडर मुझे लगे ये सारे मैचेस में, तो जो ये दोनों टीम में तो ये जे नगाइबा ही लग रहे हैं। बाकी ये लोग हैं नंबर पाँच नंबर छः पे आएंगे।
नंबर पाँच नंबर छः पे आएंगे तो आप इन लोगों को सिर्फ सी बी सी ट्राई कर सकते हैं, बट यहाँ पे एस अकोबो सी बी सी के एक बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि स्पिनर है, टीम के कैप्टन है, अच्छे एक्सपीरियंस रखते हैं, तो आप इन लोगों को भी सी बी सी कर सकते हैं और वी सी इनको कर सकते हैं, यानी कि सी इन तीनों में से किसी एक को करके वी सी इनको कर सकते हैं। पहले गेंदबाजी आती है यहाँ पे तो NIG की टीम की पहले गेंदबाजी आती है तो इन तीनों को आप सी कर लेंगे, बी सी इनको कर डायरेक्टली सी जो है एन नजाइबा को कर सकते हैं और पी आयोग पे एस अकबे को भी कर सकते हैं। यहाँ पे जीएल में अब्दुल करीम भी एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। तो ये कुछ ये सीबीसी के ऑप्शन है। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पाया हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.